नमस्कार, मैं हूं पूर्णिमा। Sabrang Samachar में आपका स्वागत है। डालते हैं एक नजर आज के प्रमुख खबरों पर।
चारा घोटाला में सजा के दौरान रिम्स में अपना इलाज करा रहे राजद सुप्रीमो लालू यादव से पूर्व केंद्रीय मंत्री सुबोधकांत सहाय ने रिम्स में मुलाकात की। मुलाकात के दौरान वर्तमान राजनीतिक हालात के साथ साथ कई मुद्दों पर भी बातचीत हुई। साथ ही सुबोधकांत ने लालू यादव के स्वास्थ्य की स्थिति के बारे में उनसे जानकारी ली। मुलाकात के बाद बाहर निकलकर सुबोधकांत ने बताया कि लालू जी का स्वास्थ्य ठीक है, उनकी देखरेख में चिकित्सक लगे हुए हैं। लालू के बेल मिलने के सवाल पर सुबोधकांत ने कहा कि कानूनी प्रक्रिया के तहत सारी चीजें चल रही है और उम्मीद है कि उन्हें बेल मिल जाएगा। बीजेपी से सारठ के विधायक रणधीर सिंह के आवास को खाली कराने के लिए जिला प्रशासन ने 48 घंटे का मोहलत दिया है। पूर्व मंत्री रणधीर सिंह को दूसरा आवास भी आवंटित कर दिया गया है। हालांकि सुबह से जब मजिस्ट्रेट के साथ पुलिस बल के जवानों को रणधीर सिंह के आवास पर भेजा गया, तब स्थिति कुछ ठीक नहीं दिखाई पड़ रही थी। विभाग की तरफ से आवास खाली कराने के मुद्दे पर जहां रणधीर सिंह ने तीखी प्रतिक्रिया दी है, वहीं बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने इसे सरकार के की साजिश बताया है। इधर सत्ताधारी दल के नेताओं ने इसे रूटीन प्रक्रिया बताया है। कोरोना काल का दौर चल रहा है और सारे स्कूल कॉलेज बंद हैं। रांची में सारे स्कूल के ऑनलाइन क्लासेस अप्रैल से हो रहे हैं। अब जहां मैट्रिक और इंटर के एग्जाम आने वाले हैं, तब स्कूल प्रबंधन की चिंताएं बढ़ने लगी है। डीएवी हेहल के प्रिंसिपल एम के सिन्हा ने कहा है कि जहां तक परीक्षाओं का बात है, ऑफलाइन का कोई विकल्प नहीं है। उन्होंने कहा है कि वे सरकार से निवेदन करने वाले हैं कि मैट्रिक और इंटर के लिए स्कूल में ही क्लासेस शुरू की जाए। कोरोना की महामारी के बीच ट्रेनों का परिचालन तो बंद कर दिया गया था, लेकिन जैसे जैसे अब ट्रेनों का परिचालन किया जा रहा है, वैसे वैसे लोगों में खुशी का माहौल दिखाई दे रहा है। नौ माह बाद जब ट्रेन का परिचालन शुरू हुआ तो लोग गाजे बाजे के साथ स्टेशन पर पहुंचकर रेलवे कर्मचारियों का स्वागत किया। एक नज़र आप भी देखिए कि किस तरह से लोगों का स्वागत किया गया। कड़ाके की ठंड के बीच रांची में मौसम का मिजाज भी बदल रहा है। शनिवार को आसमान में हल्के बादल और कोहरा दिखाई पड़ा। मौसम वैज्ञानिकों के अनुसार रविवार को रांची समेत झारखंड के कुछ इलाकों में हल्की बूंदाबांदी के आसार है। सत्रह दिसंबर तक मौसम के इसी तरह बने रहने की संभावना बनी हुई है। बादल छटने के बाद ठंड में अचानक तेजी भी आएगी।
आज की खबरों में बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।